हेलो फ्रेंट्स मेरा नाम है सिद्धार्थ कस्यप और आपके चैनल माई लाइक वीडियोस में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है जैसा कि आप सभी जानते हैं यह आई टे रिलेटिव वीडियो है जिसमें हम ट्रेट कारपेंटर का डेली एक कोशन सॉल करते हैं तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कोशन नंबर 24 की तो चलिए सुरू करते हैं हाँ दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कोशन नंबर 24 है कि नेम दा सपोर्टिंग इक्यूमेंट यूज्ट तू सा दे लॉंग पीस ओप दे टीमबर बाई हैंड इस कोशन को मैं आप समझ गया होंगे कि कोई ऐसी चीज जो सपोर्ट करती है यानि कि हम आरी से कोई पीचीज कारते हैं आरने कि लेते हैं तो भीकजी जाती है इस पेसल इसी चीज के लिए बनी होते है कि आरी पे आरी से को चीज काट नहीं हो तो उस चीज को उसके उपर रखे फिर काटे है तो उसका नाम है साहोर्स और ट्रिस्टिल अब मैं आपको बजा देता हूँ यह कैसा दिखता है तो उसके लिए हमें चलना पड़ेग हमारी NCVT बुक में तो चलिए NCVT बुक में देखते हैं कि साहोर्स कैसा होता है हाँ दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं सामने जो आपके डाइग्राम है इसे हम कहते हैं साहोर्स और ट्रिस्टिल यह एक ही नाम है अब आप जान चुके हैं कि साहोर्स कैसा होता है यह तील का होता है इस्टील नेल प्लेट्स ठीक है बाकी यह पूरा लकडी का बनावा होता है अब इस पर हम कैसे काम करते हैं पहले इसके हम कुछ पढ़ते वे चलते हैं ताकि इसकी और भी अच्छी चीज़ पता चलता है Sawhorse is used for when saving long rappers यानि के बड़ी लंबी लकडियों को काचने के लिए ये काम में आता है it is made of hardwood यानि की ये मजबूत लकडी का बनावा होता है अब देखते हैं हम इस पर किस तरीके से काम करते हैं जैसा कि आपने ये डाइगराम नीचे देख रखा है कुछ इस तरीके सा हम इसके उपर काम करते हैं ठीक है ये साहर्स है ये दोखो ये रखा इसको इस टाइप से रख दिया है आडे रख दिया है इसके दो रख दिया है आडे आडे और इसके उपर एक लकडी खडी कर दिया और इसके उपर ये दोखो ये काट रहा है ठीक है और इसके अंदर क्या लिखा है इसके अंदर लिखा है कि it consist of two white piece of timber joined at a top closely and at a bottom widely as in so figure 1 यानि कि इसके अंदर जो दो छोटे छोटे पीस है यहाँ पे लगे होते हैं नीचे लैक साइड में total charge piece होते हैं और एक लंबा piece बड़ा उपर लगा होता है बस साहर इत्ती सी चीजों से बनता है और इसमें लिखा है कि long piece of timber or wood piece by placing on the tristil as so figure 2 along the grain यानि कि आप इसको इस टरीके से भी काम मिले सकते हैं एक single सा horse देखो खड़ा वाए और लकडी पूरी इसके उपर आगई और एक गुठना इसके उपर रखके आप इसको एक लकडी को अराम से काट सकते हैं ठीके आपके lag के जो इससे आपको लकडी को सपोर्ट देने में भी आसानी होती है और यह आराम से लकडी कट जाती है next point है इसका for short plank a single horse for tristil can be used for climbing and across the grain यानि कि इसके रेसो के आर पार अगर लकडी काटनी हो रेसो के अनुकुल लही रेसो के आर पार काटनी हो तो वो भी इससे कट जाती है ठीके तो इसके काफी सारे points है और आप diagram देखके भी समझ गये होंगे कि साहोर्स किसे कहते हैं यह कैसा दिखता है और साहोर्स का दूसरा नाम क्या होता है तो मैं आसा करता हूँ कि आपको question number 24 अच्छी से समझ में आ गया होगा अगर आपको question number 24 से relative कोई भी doubt है तो नीचे comment box में लिखके आप मुझे बता सकते हैं या आपको कोई नया वीडियो कोई नया topic पर वीडियो चाहिए तो वो भी नीचे comment box में लिखके आप मेरे को बता सकते हैं उस topic पर में वीडियो बना के आपको दे दूँगा अगर आपने मेरा channel subscribe कर लिया है तो बहुत बहुत धन्यवाद अगर channel subscribe नहीं किया है तो नीचे दिएगा लाल बटन subscribe पर click करके कि आप मेरा channel subscribe भी कर सकते हैं subscribe करने के कोई पैसे नहीं लगते यह free of cost है subscribe करने के बाद में जो कोई भी नया वीडियो upload करूँगा वह आपके पास पहुंच जाएगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज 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 इसे like करना ना भूलिए इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ share भी कर सकते हैं and thank you for watching your channel my like videos